NCERT की जो इतिहास की सीरीज है उसमें एक एक नया अध्याय हम लोग पढ़ रहे हैं। इस अध्याय वैसे तो अध्याय नौ है, लेकिन ये पहले ओल्ड NCERT में अध्याय नौ के नाम से था, लेकिन नया जो न्यू NCERT उसमें कुल दस अध्याय हैं, इसलिए इसे हम लोग अध्याय ग्यारह के रूप में पढ़ेंगे। और एक अच्छा अच्छा कि NCERT हमारा अतीत है, तो हम यूँ सेशन, अगर इस सेशन की हम बात करें तो पूरी तरह से ये ओल्ड NCERT में था। अगर हम बात करें तो ओल्ड NCERT का चैप्टर इसे न्यू NCERT में नहीं रखा गया, लेकिन NCERT का हिस्सा होने के नाते हम इस सीरीज को आपके लिए लेकर आए। इस प्रकार NCERT के अध्यायों की संख्या कुल ग्यारह हो जाती है, लेकिन किताब जो भी नया आप NCERT अगर मार्केट से लेंगे उसमें कुल नए दस ही अध्याय होंगे। तो जो ओल्ड NCERT का जो नौवां अध्याय था उसका नाम था व्यापारी राजा और तीर्थयात्री। अब हम इसे अपने वीडियो सेशन में अध्याय ग्यारह के रूप में व्यापारी राजा और तीर्थयात्री को पूरा पढ़ेंगे, जहाँ इसमें धर्म से लेकर प्रमुख तथ्यों की बात करेंगे जो आपके परीक्षा के लिए काफ़ी उपयोगी और अहम है। इस वीडियो को क्लास खत्म होने के बाद आपकी जो इसकी पीडीएफ है वो टेलीग्राम और E-Learning With Durgesh के ऐप पर आपको मिल जाएगी। वैसे सेशन की हम लोग शुरुआत करते हैं। पहला जो टॉपिक है व्यापारी। तो जब व्यापारी की बात करते हैं तो इसमें हम लोग को कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें पढ़ना है। व्यापारी क्या था, व्यापार क्या था, व्यापार और व्यापारी के बारे में जो प्रमुख जानकारी है, यहाँ पर हम पहले व्यापारी को ही पढ़ेंगे। व्यापारी वह व्यक्ति कहलाता है जो व्यापार का काम करता है या कार्य करता है। ये अंग्रेजी शब्द मर्चेंट से जाना जाता है, जिसे लैटिन शब्द मारीरी से लिया गया, जिसका अर्थ होता है यातायात। मतलब एक व्यापारी अगर हम बात करें तो वह जो किसी अन्य के द्वारा उत्पादित सेवा और वस्तुओं का विक्रय करता है उसे हम क्या कहते हैं, व्यापारी कहते हैं। मतलब यहाँ पर आप स्पष्ट रूप से देख पाएंगे, एक चित्र के माध्यम से आप इसे समझने का प्रयास करें तो चीज़ों को अपने आप समझ पाएंगे। मैंने यातायात, एक व्यापारी वह जो किसी अन्य के द्वारा उत्पादित सेवाओं और वस्तुओं का विक्रय करता है और बदले में अपना लाभ प्राप्त करता है, व्यापार की श्रेणी में आता है। क्या है, आता है, यहाँ टा की जगह ता होगा। वह देश या विदेश में करता है। एक व्यापारी बिजनेस पर्सन वह होता है जिसके पास स्वयं का व्यापार होता है, जो अपनी स्वामित्व वाली कंपनी द्वारा सेवाएं और वस्तु तैयार की जाती उन्हें व्यापारियों को विक्रय करता है। अब हम जो ट्रेड है, व्यापार, उसका अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। अब इसकी स्क्रीनशॉट चाहें तो रख सकते हैं आप लोग, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। ये ओल्ड NCERT का हिस्सा है, तो आप देख पा रहे हैं ये व्यापार क्या है। इस चित्र से बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि ये NCERT के चित्र हैं और ये NCERT की किताबों में आपको मिल जाएंगे। आगे हम बात करते हैं, यहाँ पे टॉपिक है व्यापार। मतलब हम ये जो पढ़ने जा रहे हैं टॉपिक, इसका नाम है व्यापार। अब देखते हैं व्यापार टॉपिक में क्या क्या है। व्यापार ट्रेड का अर्थ है क्रय और विक्रय। माने हम यूँ एक लाइन में कह सकते हैं कि व्यापार का मतलब क्रय और विक्रय। दूसरे शब्दों में एक व्यक्ति या संस्था के दूसरे व्यक्ति या संस्था के सामानों का स्वामित्व अंतरण ही व्यापार कहलाता है। यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। स्वामित्व का अंतरण सामान, सेवा या मुद्रा के बदले किया जाता है। माने स्वामित्व का जो अंतरण है, माने एक दूसरे को लेना देना जो है, या इसे विनिमय भी कह सकते हैं। इसका सेवा या मुद्रा के बदले के इसके लिए सेवा या मुद्रा लिया जाता है। जिस नेटवर्क संरचना में व्यापार किया जाता है उसे बाजार कहते हैं। माने जिस नेटवर्क संरचना में व्यापार किया जाता है उसे क्या कहते हैं? बाजार कहते हैं। माने जो नेटवर्क होता है, जो संरचना होता है जिसमें व्यापार किया जाता है उसे क्या कहते हैं? बाजार कहते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं व्यापार और व्यापारियों के बारे में जानकारी। अब यहाँ पर हम देखेंगे व्यापार और व्यापारियों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों पर भी हम चर्चा करेंगे। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इस पर भी हम लोग ध्यान से देख लेते हैं। व्यापार तथा वाणिज्य भारत के आर्थिक जीवन का प्रमुख तत्व रहा है। अगर हम बात करें व्यापार तथा वाणिज्य भारत के आर्थिक जीवन का प्रमुख तत्व रहा है। वस्तुतः यहाँ के निवासियों की समृद्धि का प्रधान कारण था। अत्यंत प्राचीन काल से ही यहाँ के निवासियों ने व्यापार वाणिज्य के क्षेत्र में गहरी दिलचस्पी दिखाई। हमने शुरुआत के अध्याय में इसके बारे में पढ़ा है कि भारत प्रारंभ से, प्राचीन काल से ही व्यापार के वाणिज्य क्षेत्रों में गहरी दिलचस्पी भी दिखाई है। राज्य की ओर से भी व्यापार को पर्याप्त प्रोत्साहन एवं संरक्षण भी प्रदान किया गया है। आगे हम देखेंगे यहाँ पर तो इसका परिणाम क्या निकलता है। तो हम लोग यहाँ पे देख पाएंगे कि जो परिणाम स्वरूप यहाँ पर आंतरिक और बाह्य दोनों ही व्यापार विकसित हुए। अगर बात करें अपने देश की बात करें तो यहाँ पर आंतरिक और बाह्य दोनों प्रकार के व्यापार विकसित हुए। जहाँ विश्व के अन्य देशों के साथ भारत का संबंध सांस्कृतिक एवं राजनीतिक था, वहाँ पश्चिमी विश्व के साथ यह प्रधानतः व्यापार परक था। भारत पश्चिमी देशों के साथ व्यापारिक संबंधों की प्राचीनता प्रागैतिहासिक युग तक जाती है। ज्ञात होता है कि सिंधु सभ्यता के निवासियों का मेसोपोटामिया सुमेरियन सभ्यता के निवासियों के साथ घनिष्ठ व्यापारिक संबंध थे। तो यहाँ पर हम देख पाते हैं कि सिंधु सभ्यता के निवासियों का मेसोपोटामिया की सुमेरियन सभ्यता के निवासियों के साथ घनिष्ठ व्यापारिक संबंध था। अगर हम बात करें तो यहाँ पर कुछ और बातें सामने आती हैं कि जिसमें यह स्पष्ट हो पाता है कि उर, किस, लगस, निमुर, तेल, अस्मर, टेपे, गावरा, हमा आदि मेसोपोटामियन नगरों से लगभग एक दर्जन सैंधव मुहरें प्राप्त होती हैं। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसकी स्क्रीनशॉट रख लें। अगर इस सीरीज के साथ नोट्स बनाते चल रहे हैं, खुद अपना नोट्स बना सकते हैं, या E-Learning With Durgesh के ऐप से जाकर छः से बारह तक के सभी NCERT हिंदी अंग्रेजी में उपलब्ध हैं, उसे भी आप पढ़ सकते हैं। हम इसी क्रम में और आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर है जो व्यापारी, यहाँ पर कह रहा है कि जो व्यापारी प्रसंग में वहाँ पहुँचाई गई थी, वहाँ पहुँचाई गई थी मोहरों के अतिरिक्त, मोहरों के अतिरिक्त सोने, चांदी तथा तांबे के आभूषण, करकेतन के मनके, मोती, हाथी दांत, हाथी दांत के कच्चे मिट्टी के विभिन्न प्रकार के बर्तन, लकड़ी की वस्तुएं आदि मेसोपोटामियन नगर से मिले। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं क्या क्या चीज़ें वहाँ से मिली हैं। सोने, चांदी, तांबे के आभूषण मिले हैं, करकेतन के मनके मिले हैं, मोती मिले, हाथी दांत के कच्चे मिट्टी के विभिन्न, मतलब हाथी के दांत मिले हैं, कच्ची मिट्टी के विभिन्न, देखिए काम यहाँ होना चाहिए, कच्चे मिट्टी के विभिन्न प्रकार के बर्तन, लकड़ी की वस्तुएं आदि मेसोपोटामिया नगर से मिलती हैं। कई जगह टाइपिंग एरर है तो हम उसे सुधार करते हुए आगे बढ़ते रहेंगे। आप लोग इस वीडियो को अपने मित्रों को शेयर जरूर कर दें, साझा कर दें। ये वहाँ की बाज़ारों में, यहाँ पे देखिएगा, ये जो थी वहाँ की, यहाँ बाजार होगा, वहाँ की बाजारों में बिक्री भी होगा, से निमित्त निमित्त व्यापारियों द्वारा ले जाई जाती थी तथा वहाँ से मिस्र, अनातोलिया, कीट आदि देशों को जाती थी। चेहरिंग बहरीन द्वीप होगा, यहाँ बहरीन बहरीन द्वीप की खुदाई में मिले सैंधव सभ्यता के कुछ अवशेष के आधार पर यह कहा जा सकता है कि वहाँ, यहाँ के व्यापारी सिंधु तथा मेसोपोटामिया के व्यापारियों के मध्य बिचौलिया का काम किया करते थे। ठीक है, आगे हम देखेंगे दूसरी ओर सुमेरियन उत्पत्ति की अनेक वस्तु जैसे सफ़ेद संगमरमर की मुहर हो गई, रेखित कार्लेनियम का एक्का हो गया, इक्का होगा मतलब इक्का मतलब आप जानते हैं इक्का किसे कहते हैं, जो घोड़े जिसे खींचते हैं। हाँ, तांगा की एक रूप होता है इक्का, लेकिन उसमें माइनर अंतर भी होता है। हथौड़ा, भेड़ का खिलौना, मिट्टी की मुहरें आदि सिंधु सभ्यता के विभिन्न स्थलों से भी प्राप्त होती हैं। मोहनजोदड़ो से सुमेरियन मुहरें प्राप्त होती हैं। जहाँ पे देखिए कई जगह मात्रात्मक त्रुटि है, मैं उसे सुधार करता हुआ आगे बढ़ रहा हूँ, आप भी इसे अपने नोट्स में सुधार कर सकते हैं। और बाद में अपडेटेड जो नोट्स होगी उसमें कोशिश की जाएगी ये जो कॉमन एरर है वो ना मिले आपको। आगे हम देखते हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं आपकी यहाँ पे जो मुहर है आपको एकदम साफ स्पष्ट दिखाई दे रही है सिंधु सभ्यता की, मोहनजोदड़ो की सुमेरियन मुहर प्राप्त हुई थी जो। अगर हम बात करते हैं लोथल, लोथल उस काल की प्रसिद्ध समुद्री बंदरगाह था, जैसा कि वहाँ से प्राप्त गोदीबाड़ा से स्पष्ट होता है। अगर वैदिक युग की बात करें तो यहाँ पे जो वैदिक युग में भी पश्चिमी जगत के साथ व्यापारिक संबंध चलता रहा। भारत के व्यापारी फारस की खाड़ी तक जाते थे, वहाँ वस्तुओं का क्रय विक्रय किया करते थे। इस काल में सिंधु प्रदेश में <clears throat> उत्तम कोटि के वस्त्रों का निर्माण होता था। इस काल में सिंधु प्रदेश में उत्तम कोटि के वस्त्रों का निर्माण होता था। अगर ऋग्वेद से सूचित होता है या विदित होता है, ज्ञात होता है कि सिंधु प्रदेश के पानीदार घोड़े, शक्तिशाली रथ तथा ऊनी वस्त्र पूरे विश्व में प्रसिद्ध थे। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसी प्रकार गंधार प्रदेश चिकने तथा सुंदर ऊन के लिए प्रसिद्ध था। ऊनी वस्त्र, हाथी की दांत वस्तुएं, रत्न तथा द्रव्य भारत से पश्चिमी देशों को भेजे जाते थे। ये वस्तुएं वहाँ काफ़ी लोकप्रिय थी। बौद्ध साहित्य से पता चलता है कि भारत तथा पश्चिमी देशों के बीच घनिष्ठ व्यापारिक संबंध था। कहाँ से पता चलता है? ये बौद्ध साहित्य से पता चलता है। आगे हम लोग देखेंगे कि पश्चिमी भारत में इस समय सोपारा तथा भोगुकच्छ प्रसिद्ध बंदरगाह थे, जहाँ विभिन्न देशों के व्यापारी अपनी जहाज़ों में माल भरकर लाते थे और ले भी जाते थे। अब वावेरू जातक से पता चलता है, ये भी इंपॉर्टेंट है कि भारतीय व्यापारी बेबीलोन में कौवे तथा मोर की बिक्री करते थे, कौवे तथा मोर की बिक्री करते थे। जातक ग्रंथों से कई स्थानों पर व्यापारियों द्वारा समुद्री यात्रा करने तथा कभी-कभी जहाज़ों के दुर्घटनाग्रस्त होने का भी उल्लेख मिलता है। दक्षिण भारत सोना, मसाले, काली मिर्च तथा कीमती पत्थरों के लिए प्रसिद्ध था। काली मिर्च की रोमन साम्राज्य में इतनी मांग थी कि इसे काले सोने के नाम से बुलाते थे। काली मिर्च को रोमन साम्राज्य में किस नाम से बुलाते थे? काला सोना के नाम से बुलाते थे। ठीक है, व्यापारी इन सामानों को समुद्री जहाज़ों और सड़कों के रास्ते रोम पहुंचाते थे।
यहाँ पर हम देख पाएंगे व्यापारी इन सामानों को समुद्री जहाज़ों और सड़कों के रास्ते रोम पहुँचाते थे। दक्षिण भारत में अनेक रोमन सोने के सिक्के मिले हैं। दक्षिण भारत में ऐसे अनेक रोमन सोने के सिक्के मिले हैं और साथ ही रोमन रोम में व्यापार चल रहा था। व्यापारियों ने कई समुद्री रास्ते खोज निकाले। व्यापारियों ने कई समुद्री रास्ते खोज निकाले। उसमें से कुछ समुद्र के किनारे चलते चलते कुछ अरब सागर और बंगाल की खाड़ी पार करते थे। अफ्रीका या अरब के पूर्वी तट से इस उपमहाद्वीप के पश्चिमी तट पर पहुंचना चाहते थे तो दक्षिणी पश्चिमी मानसून के साथ चलना पसंद करते थे। अगर हम यहाँ पे देखें तो एक बात समझ में आता है कि दक्षिण भारत में अनेक रोमन सोने के सिक्के भी मिले हैं। पीछे हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा भी है। रोमन में व्यापार चल रहा था। व्यापारियों ने कई समुद्री रास्ते भी खोज निकाले थे। इसमें से कुछ समुद्र के किनारे चलते, कुछ अरब सागर और बंगाल की खाड़ी पार करते थे। अफ्रीका या अरब के जो पूर्वी तट से इस उपमहाद्वीप भारत के पश्चिमी तट पर पहुंचना चाहते थे तो दक्षिण पश्चिमी मानसून के साथ चलना पसंद करते ताकि उनको चलने में आसान होता था। हम देखेंगे समुद्र तटों से लगे राज्य। तो अगर समुद्र तटों से लगे राज्यों की अगर हम यहाँ पे चर्चा करें तो कई बातें हमारे सामने आती है। इस उपमहाद्वीप जब भी बात होगी तो यहाँ पे भारत समझिएगा कि भारत एक उपमहाद्वीप है कि दक्षिणी भाग में बड़ा तटीय प्रदेश है। इसमें बहुत से पहाड़, पठार, नदी के मैदान हैं, ठीक है। और साथ ही साथ नदियों के मैदानी इलाकों में कावेरी का मैदान सबसे उपजाऊ है। राज्य उस संगठित इकाई को कहते हैं जो एक शासन के अधीन हो। राज्य संप्रभुता संपन्न हो सकते हैं। इसके अलावा किसी शासकीय इकाई या उसके किसी प्रभाग में भी राज्य कहते हैं। भारत के प्रदेशों को भी राज्य कहते हैं। आइए राज्य शब्द को हम और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। अब हम राज्य शब्द को समझने का प्रयास करते हैं। माने <clears throat> राज्य सभ्यता संप्रभुता संपन्न हो सकता है। इसके अलावा किसी शासकीय इकाई या उसके किसी प्रभाग को भी राज्य कहते हैं। जैसे भारत के प्रदेशों को भी राज्य <clears throat> कहा जाता है। राज्य आधुनिक विश्व की अनिवार्य सच्चाई है। अगर राज्य की बात करें, आधुनिक विश्व की अनिवार्य सच्चाई है। दुनिया के अधिकांश लोग किसी न किसी राज्य के नागरिक हैं। संगम वेंदर तमिल शब्द है जिसका अर्थ है तीन मुखिया, चोल, चेर, पांड्य, जो करीब 2300 साल पहले दक्षिण भारत में काफ़ी शक्तिशाली माने जाते थे। इन सबके दो दो सत्ता केंद्र थे। इन सबके क्या थे? दो दो सत्ता केंद्र थे। इनमें से एक तटीय हिस्से में और दूसरा अंदरूनी हिस्से में था। इसमें एक तटीय हिस्से में था और दूसरा अंदरूनी हिस्से में था। इस तरह छह केंद्रों में से दो महत्वपूर्ण थे। इसमें से छह केंद्रों में से दो बहुत ही महत्वपूर्ण थे। एक चोलों का पत्तन पुहार और कावेरी पट्टिनम और दूसरा पांडवों की राजधानी मदुरै था। ये इंपॉर्टेंट है, आप इसकी स्क्रीनशॉट रख लीजिएगा।
मतलब इस तरह छह केंद्रों में दो महत्वपूर्ण थे, एक चोलों का पत्तन पुहार जिसे हम कावेरी पट्टिनम नाम कहते हैं, दूसरा पांड्यों की राजधानी मदुरै। ये मुखिया लोगों से नियमित क्रम से बजाय उपहारों की मांग करते थे। ये नियमित क्रम से क्या करते थे? उपहारों की मांग करते थे। इससे लगभग 200 वर्षों के बाद पश्चिम भारत में सातवाहन नामक राजवंश का प्रभाव बढ़ गया। सातवाहनों का सबसे प्रमुख राजा गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी था। उसके बाद हमें उसकी माँ गौतमी बलश्री द्वारा दान दिए गए अभिलेखों से पता चलता है। आइए भारत के कुछ समुद्री तटों के बारे में भी जानकारी लेते हैं, उनको भी हम लोग इस सेशन में पढ़ते हैं। हाँ, टेलीग्राम पर आप लोग दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh से जरूर जुड़िएगा। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, ये मेरे द्वारा निःशुल्क क्लास है, आप सभी के लिए टेलीग्राम पर भी आपको सभी क्लास की वीडियो नोट्स लेक्चर क्रम से मिलती रहेगी। अगर हम बात करें भारत की संस्कृति और भौगोलिक रूप से एक संपन्न देश है, यहाँ की संस्कृति सभ्यता इसे एक आदर्श देश बनाती है। इसे क्या बनाती है? एक आदर्श देश बनाती है। लेकिन वहीं भारत की भौगोलिक स्थिति इसे अन्य देशों से समृद्ध बनाती है। वहीं अगर बात करें भारत की जो भौगोलिक स्थिति है इसे अन्य देशों से समृद्ध बनाती है। भारत भौगोलिक दृष्टि से एक संपन्न देश है। यहाँ विशाल प्राचीन पहाड़ और पर्वत है। यहाँ भौगोलिक गलत लिखा है, टाइपिंग गलत है, भौ औ की मात्रा होगी। तो वहीं रेगिस्तान भी है। यहाँ हरे भरे जंगल हैं, जीव जंतु हैं, वहीं नदियाँ और झीलों की भी सुंदरता है। लेकिन इसके साथ ही भारत एक प्रायद्वीप भी है जो तीन और विशाल समुद्र से घिरा हुआ है। भारत एक प्रायद्वीप, प्रायद्वीप उसे कहते हैं वह स्थलखंड जो तीन तरफ जल से घिरा हो, हम उसे क्या कहते हैं? प्रायद्वीप कहते हैं। ठीक है, भारत की सुंदरता में जो चार चाँद भी लगाते हैं, यह समुद्री तट किसी का भी मन मोह लेने का दम रखते हैं। भारत की सुंदरता और विशालता की गवाह ये समुद्री तट है जो नील समुद्र के सामने सुनहरी चमकती रेत पर बलखाती लहरों के साथ एक अनुपम दृश्य प्रदान करते हैं। समुद्र तटों से उगते और डूबते सूर्य का अद्भुत नज़ारा केवल भारत में ही आपको देखने को मिल सकता है, मिलता भी है। <clears throat> Bharat के समुद्री तट भारत का गौरव भी है, जहाँ प्रतिवर्ष लाखों की संख्या में सैलानियाँ आते हैं, इन समुद्री तटों की खूबसूरती में खो जाते हैं। भारत ने यह समुद्र तट भारत की गरिमा में प्रस्तुत करते हैं। भारत तीन तरफ समुद्र से घिरा विशाल प्रायद्वीप है, जिसका समुद्र तट की लंबाई सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर है, लगभग पचहत्तर सौ किलोमीटर है, जिसकी मुख्य भूमि की लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है। हम भूगोल की सीरीज में पढ़ लेंगे। भारत ही एकमात्र ऐसा देश है जहां समुद्र की हजारों किलोमीटर की तटरेखा है। यहाँ पूर्व में बंगाल की खाड़ी, पश्चिम में अरब सागर और दक्षिण में हिंद महासागर है। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं, यहाँ पूर्व में बंगाल की खाड़ी, पश्चिम में अरब सागर और दक्षिण में हिंद महासागर है।
अब इसी के साथ आगे हम लोग पढ़ेंगे भारत के शीर्ष में समुद्री तट। तो भारत के शीर्ष में समुद्री तट को भी हम लोग पढ़ लेते हैं। यहाँ पर क्या है कि भारत में बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर और अरब सागर से पूर्व में दक्षिण पश्चिम तक सात हज़ार से किलोमीटर अधिक दूरी पर फैली एक आश्चर्यजनक तटरेखा है। ये अद्भुत तटरेखा कुछ शानदार प्राकृतिक सौंदर्य स्वयं में समाहित की हुई है। ये समुद्र तट आपको अपने अनोखे और खूबसूरत फूलों वाले जीवों के साथ उत्साही समुद्री दुनिया का पता लगाने की एक शानदार यात्रा देते हैं। भारत में समुद्र तटों में से कुछ ऐसे हैं जिन्हें जीवन में कम से कम एक बार अवश्य देखना चाहेंगे। सुनहरी रेत, बलखाती लहरें, हरे भरे पेड़ पौधे और विशाल समुद्र आपका इंतजार कर रहा है। तो आइए जानते हैं भारत के इन्हीं समुद्री तटों के बारे में। जो पहला हम लोग पढ़ेंगे केरल में कोलम समुद्री तट। केरल का कोलम समुद्री तट, पहले इसका हम लोग चित्र देखेंगे, फिर इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, ये है देखिए, ये है आपका केरल का बहुत ही इंपॉर्टेंट कोलम समुद्री तट। शायद आपको भी दिखाई दे रहा होगा चित्र के माध्यम से। अब इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी भी इकट्ठा कर लेते हैं हम लोग सभी लोग। हाँ, नोट संबंधी अगर कोई जानकारी चाहिए तो E-Learning With Durgesh के ऑफिस के नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। आप सभी लोग जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। केरल में स्थित कोलम समुद्री तट चेन्नई से 40 किलोमीटर की दूरी महाबलीपुरम के रास्ते में एक गांव है जो कोलोंग नाम से जाना जाता है। मालाबार तट के साथ चल रहे कोलम तट में सफ़ेद रेतीले समुद्री तट का लंबा हिस्सा है और यह केरल के सबसे लोकप्रिय समुद्री तटों में से एक है। तिरुवनंतपुरम से 16 किलोमीटर की दूरी पर स्थित कोलम में वास्तव में चट्टानी परिदृश्य से अलग तीन समुद्र तट हैं: लाइट हाउस तट, तावा तट और समुद्र तट, जो कोलम को समुद्री तट का केंद्र बनाते हैं। इस तट का आयुर्वेदिक मालिश केंद्र, लकड़ी से बने बड़े लकड़ी से बने बेड़े की सवारी और खरीदारी करने के लिए दुकानें बनाई गई हैं। यह ख है पूरा। यहाँ शांत पानी तैराकी के लिए आदर्श माना जाता है। यहाँ जाने का सबसे अच्छा समय सितंबर से मार्च तक है। तो ज़रा कमेंट कर बताइए कितने ऐसे लोग हैं जो केरल में कोलम समुद्री तट पर जा चुके हैं, घूम चुके हैं, जहाँ की यात्रा कर चुके हैं। अब हम लोग NCERT की सीरीज में और आगे बढ़ेंगे, जो कक्षा छः के NCERT का आखिरी अध्याय है। अब केरल में वर्कला समुद्री तट की तरफ बढ़ते हैं। किसके? वर्कला समुद्री तट। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा और इसके बारे में पढ़ते हैं। एलेप्पी और कोलम तट तक स्थित वर्कला भारत के प्रमुख समुद्री तटों में से एक है। यहाँ की फोटोग्राफी का आदर्श स्थल चट्टान की घुमावदार खिंचाव, सूरज की सुंदरता आपकी सांसें थाम देगी। ये तिरुवनंतपुरम से 50 जबकि कोल्लम से 37 किलोमीटर की दूरी पर है। <clears throat> Varkala अपने कई आयुर्वेदिक मसाज और थेरेपी केंद्रों के कारण तेजी से एक लोकप्रिय आरोग्य केंद्र के रूप में प्रसिद्ध हो रहा है। इसलिए सहायता से यहाँ आप कई दिनों तक थकान को दूर कर सकते हैं, जिसकी मदद से आप यहाँ अपनी कई दिनों की थकान को भी दूर कर सकते हैं। तो ये है आपका केरल का कोलवम समुद्र तट के बाद अगला जो वर्कला समुद्री तट है। <clears throat> हम आगे चल रहे हैं, आगे जो हमें पढ़ने को मिलेगा गोवा में पालोलेम समुद्री तट। आइए गोवा के पालोलेम समुद्री तट के बारे में ही पढ़ लेते हैं। यदि आप डॉल्फिन की खोज रहे हैं तो गोवा का पालोलेम तट भारत के सबसे अच्छे स्थानों में से एक है, जहां आपकी डॉल्फिन को देखने की इच्छा पूर्ण हो सकती है। यह समुद्री किनारा दक्षिण गोवा में स्थित है। <clears throat> यह राजधानी पणजी से छिहत्तर किलोमीटर दूर है। इस तट के किनारे ऊपर नारियल के पेड़ लगे हैं जो दुनिया भर के पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। पोलोलेम तट मारमा गोवा से सैंतीस किलोमीटर दूर स्थित है। इसको स्वर्ग के समान तट कहा जाता है और यह लगभग एक मील लंबा तट है। इस स्थान पर अर्धचंद्र के आकार में सफ़ेद रेत की फैली हुई गोवा का सबसे खूबसूरत और सुरम्य समुद्र तट है। पोलोलेम तट नारियल के हथेलियों में मोटे जंगल से ढका हुआ है। अब उत्तरी गोवा में बागा समुद्री तट को भी पढ़ लेते हैं। <clears throat> अब इसके बारे में भी थोड़ा सा जानकारी भी ले लिया जाए। बागा तट सबसे लोकप्रिय है और आमतौर पर भीड़ भाड़ वाला तट है। <clears throat> बागा तट उत्तरी गोवा में स्थित है। यह गोवा की राजधानी पणजी से 16 किलोमीटर दूर है। लोग यहाँ सभी तरह के पानी का खेल आनंद लेते हैं, जैसे parasailing, wind surfing, scuba diving इत्यादि। बागा तट अपनी भूमि, रेत और पाम के पेड़ों से पर्यटकों को आकर्षित करता है, जो पानी के किनारे काफ़ी नज़दीक आ जाते हैं। इसके साथ ही कई लोगों के लिए सूरज के नीचे रेत के बिस्तर पर लेट सूर्य की किरणों का आनंद लेने का स्थल इस तट को मछली पकड़ने, धूप में लेटने, पैडल बोट के लिए आदर्श तट माना जाता है। इतना ही नहीं, बागा तट party, night life, sea food के लिए भी जाना जाता है। इसके पास अच्छे रेस्टोरेंट और होटल भी हैं। यह तट अपनी भूरी रेत और पाम के पेड़ों से पर्यटकों को भी आकर्षित करता है। तो ये था उत्तरी गोवा का बागा समुद्री तट। आगे हम लोग पढ़ेंगे उत्तर गोवा में कैल लंगूट समुद्री तट। कहेंगे सर ये तो आप टूरिज्म पूरा पढ़ा रहे हैं। जी नहीं, ये NCERT है, इतिहास है, कक्षा छः की। बागा तट से कुछ किलोमीटर की दूरी पर कैलुंग तट है, जो कि अभी एक और शीर्ष समुद्री तट है, जहां अमूमन भीड़ बनी रहती है। खासकर गोवा कार्निवल के समय यहाँ अच्छी संख्या में पर्यटक आते हैं। इसके साथ ही यह डॉल्फिन के लिए भी जाना जाता है। यहाँ कई तरह के जल क्रीड़ा भी आयोजित किए जाते हैं। गोवा के कैलुंग तट समुद्र के तटों की रानी के रूप में भी जाना जाता है। अगला है उड़ीसा का पुरी तट। यह समुद्र तट पुरी मंदिर यानी भगवान जगन्नाथ मंदिर के बहुत करीब है। भगवान जगन्नाथ लोगों के तट बहुत ही सम्मानित और आस्था के केंद्र है। यहाँ उन्हें हिंदू धर्म के अनुसार चार धामों में से एक माना जाता है, जिस कारण पुरी तट एक धार्मिक महत्व भी रखता है। कई भक्तों का मानना है कि सांसारिक मोह त्यागने से पहले यहाँ डुबकी लगाना बहुत आवश्यक है। तीर्थयात्री समुद्र में स्नान करने के लिए आते हैं और पुरी तट पर सूर्यास्त के समय का नज़ारा बहुत ही आकर्षक होता है। भगवान जगन्नाथ की यात्रा के दौरान इस तट पर बहुत ही भीड़ होती है। अब हम लोग बढ़ेंगे अंडमान निकोबार द्वीप समूह में राधानगर तट की तरफ। अब राधानगर तट के एक चित्र देख सकते हैं जो NCERT से लिया गया है। ये सब पूरा NCERT का ही डेटा है। टाइम्स पत्रिका द्वारा अंडमान में हैवलॉक द्वीप के से छिपे हुए निर्विवाद समुद्र तट को एशिया के सबसे खूबसूरत समुद्र तटों के रूप में अव्वल स्थान दिया गया था। यह समुद्री किनारा अंडमान निकोबार में स्थित है। यहाँ पर हर मौसम में जाया जा सकता है। इसके सफ़ेद रेत और नीले पानी सिर्फ एक दृष्टि में सभी के दिल जीत जाते हैं। सुरक्षा कारणों की वजह से यहाँ पानी के खेलों की अनुमति नहीं की गई है, किंतु फिर भी आप इसके लहरों के साथ खेल सकते हैं। यह समुद्री तट बहुत साफ। राधानगर तट के पवित्र अछूते तट अत्यंत सुंदर है। सभी प्राकृतिक प्रेमियों और उत्साही व्यक्तियों के लिए आकर्षक का केंद्र भी है। राधानगर तट पर उजली रेत, लंबे पेड़ और सामने से लगातार आती समुद्र की लहरें ऐसा सम्मिश्रण बनाते हैं कि आप उसमें डूबे बिना नहीं रह सकते। राधानगर तट पर कैंपिंग की सुविधा उपलब्ध है। यहाँ एक आदर्श अवकाश स्थल है। गोवा में कैंडोलियम तट है। आइए कैंडोलियम तट के बारे में पढ़ लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे इसके अलावा आगे और इम्पोर्टेंट है, अभी हो सकता है कुछ लोग वीडियो को भागना शुरू करें, अभी आगे तो और इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर आगे रेशम मार्ग के बारे में लोग पढ़ने जा रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट। इस समुद्र तट में समुद्र तट प्रेमियों के लिए सब कुछ है। सफ़ेद रेत, क्रिस्टल पानी, रोमांचकारियों के लिए पानी की खेल ध्यान, योग के लिए शांतिपूर्ण माहौल, सभी खाद्य पदार्थों के लिए सी फूड, सही सुंदर भोजन, एक चर्च, एक पर्यटक के लिए life light house, hotel, restaurant, सुंदर दृश्य, यहाँ सब कुछ आपको मिलेगा। कैडोलियम तट उत्तरी गोवा में स्थित है। कैडोलियम पणजी से 12 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह तट गोवा के सबसे लंबे बीचों में से एक है। कैंडोलियम इलाका गोवा के सबसे प्रसिद्ध तट कैलुंग कैलंगुट तट के पास है। कैंडोलियम तट शांतिपूर्ण वातावरण के लिए जाना जाता है। कैलुंग तट के हर चीज़ें संपन्न होना ही इसे अपने आप में खास और पर्यटकों की पहली पसंद भी बनाता है। अब हम बात करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट टाइप टॉपिक की, जिसे हम रेशम मार्ग की बात करते हैं। रेशम मार्ग प्राचीन काल में मध्यकाल और ऐतिहासिक व्यापारिक सांस्कृतिक मार्गों का एक समूह था, जिसके माध्यम से एशिया, यूरोप और अफ्रीका आपस में जुड़े हुए थे। इसको सबसे सबसे जाना माना हिस्सा उत्तरी रेशम मार्ग है, जो चीन से होकर पश्चिम की ओर पहले मध्य एशिया, फिर कहाँ यूरोप की तरफ जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जिससे जिससे निकलती एक शाखा भारत की ओर भी जाती है। देख रहे हैं, इससे निकलती हुई शाखा एक भारत की ओर भी जाती है।
रेशम मार्ग का ज़मीनी हिस्सा लगभग सड़सठ सौ किलोमीटर लंबा। कितना लंबा इसका ज़मीनी हिस्सा जो है लगभग सड़सठ सौ किलोमीटर लंबा था। इसका नाम चीन के रेशम के नाम पर पड़ा, जिसका व्यापार इस मार्ग की बहुत ही प्रमुख विशेषता थी, जिसके माध्यम से हम मध्य एशिया, यूरोप, भारत, ईरान, चीन के हान राजवंश काल में पहुंचना शुरू हुआ। कीमती चमकीले रंग और चिकनी मुलायम बनावट की वजह से रेशमी कपड़े अधिकांश समाज में बहुमूल्य माने जाते थे। रेशमी कपड़ा तैयार करना एक जटिल प्रक्रिया है। रेशम के कीड़े से कच्चा रेशम निकालकर सूत कटाई, फिर उससे कपड़ा बना जाता था। रेशम बनाने का तरीका का आविष्कार सबसे पहले चीन में लगभग सात हज़ार साल पहले हुआ था। इस तकनीकी उन्होंने हजारों साल तक दुनिया से छुपाए रखा। चीनी यात्री जिस रास्ते से यात्रा करते थे वह रेशम मार्ग सिल्क रूट के नाम से जाना जाता था। इसे रेशम मार्ग या सिल्क रूट के नाम से उसे जानते थे। तो आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट रख लें, आप सभी लोग उसे सिल्क रूट के नाम से जानते थे। अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि चीनी शासक ईरान, पश्चिमी एशिया के शासकों को उपहार के तौर पर रेशमी कपड़े भेजते थे। 2000 साल पहले रोम के शासकों और धनी लोगों के बीच रेशमी कपड़े पहनना एक फैशन बन गया। सिल्क रूट पर नियंत्रण रखने वाले शासकों में कौन थे? कुषाण थे। कौन थे? कुषाण थे। कुषाणों का सबसे प्रसिद्ध राजा कनिष्क था। उसने करीब 1900 साल पहले शासन किया। उसने एक बौद्ध परिषद का गठन किया जिसमें एकत्र होकर विद्वान महत्वपूर्ण विषयों पर विचार विमर्श करते थे। बुद्ध की जीवनी बुद्ध चरित्र के रचनाकार कवि अश्वघोष कनिष्क के दरबार में रहते थे। अश्वघोष तथा अन्य बौद्ध विद्वानों ने अब संस्कृत में भी लिखना शुरू कर दिया था। <clears throat> अब हम पढ़ेंगे बौद्ध धर्म का प्रचार। बौद्धिक साहित्य के अनुसार कनिष्क अशोक के बाद दूसरा महान बौद्ध सम्राट हुआ। उसने बौद्ध धर्म अपना को अपनाने के बाद अपने सिक्कों पर महात्मा बुद्ध की मूर्ति को प्रधानता दी। कनिष्क भी अशोक तथा हर्ष की तरह उदार धार्मिक दृष्टिकोण रखता था। उसने बौद्ध धर्म के प्रचार तथा प्रसार के लिए निम्नलिखित उपाय अपनाए थे। आइए उनको भी हम लोग पढ़ते हैं। बौद्ध धर्म को राज्याश्रय देना। कनिष्क ने बौद्ध धर्म को संरक्षण देकर उसके प्रसार में रुपए खर्च किए। उसने बिहार स्तूप मठ बनवाए जहाँ पर बौद्ध भिक्षु रह सकते थे या भिक्षा धर्म का प्रचार का कार्य कर सकते थे। ठीक है, अब हम भेजेंगे प्रचारक को कैसे उन्होंने भेजा था। आप इसे देख पा रहे हैं, प्रचारक भेजे माने कनिष्क के मध्य एशिया, चीन, जापान तथा तिब्बत में बौद्ध भिक्षुओं को भेजा, बौद्ध धर्म का विदेशों में प्रचार किया। इमारतें तथा विद्वानों का संरक्षण। उसने बौद्ध मंदिर, मठ, स्तूप में बुद्ध की कई मूर्तियां भी बनवाई। उसके काल में अश्वघोष ने बुद्ध चरितम नामक ग्रंथ लिखा, इंपॉर्टेंट है। उसमें जीवन बुद्ध की जीवनी का सुंदर ढंग से वर्णित भी किया गया है।
<clears throat> हम देखेंगे चतुर्थ बौद्ध संगति का भी आयोजन कराया। कनिष्क ने तत्कालीन बौद्ध विद्वान पार्श्व के अनुरोध पर कश्मीर के कुंडलवन में चौथी बौद्ध संगति बुलाई। इस बौद्ध सभा के उद्देश्य थे बौद्धों में प्रचलित मतभेद को दूर करना था, सभी बौद्ध पुस्तकों को संग्रहित करना था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे हम देखेंगे जो तिब्बत के यात्री थे, तारानाथ के अनुसार बौद्ध में प्रचलित 18 मतभेद इसी सभा के कारण दूर हुए तथा अधिकांश टीकाओं को तीन पिटकों ग्रंथों में इकट्ठा कर दिया गया। सांची का एक स्तूप, सांची के स्तूप का एक चित्र, एक मूर्ति चित्र, यहाँ इस वृक्ष और उसके नीचे के खाली आसन को देखो, यहाँ के वृक्ष उसके नीचे खाली आसन को देखो। मूर्तिकारों ने यह बताने के लिए खुदाई करके यह मूर्ति बनाई कि बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति इसी वृक्ष के नीचे बैठकर ध्यान करते हुए हुई थी। ठीक है, आप इसको ध्यान से देख सकते हैं, चित्र में बहुत कुछ जानने को समझने को मिलेगा। आप चाहें तो इसकी स्क्रीनशॉट भी रख लें। बौद्ध धर्म में महायान का विकास, बौद्ध धर्म में महायान का विकास। महात्मा बुद्ध की मृत्यु के बाद हम देखते हैं कि बौद्ध धर्म दो पंथों में बढ़ गया था, यानी हीनयान और महायान। जहां हीनयान बुद्ध की मूल शिक्षा का अनुसरण करते थे या मानते थे, वहीं महायान मूर्ति पूजा में विश्वास रखते थे। यह आत्म अनुशासन ध्यान के माध्यम से व्यक्तिगत मुक्ति की जोर देते थे। महायान संप्रदाय भारत से चीन, Korea, Japan, Taiwan, Nepal, Tibet, Bhutan, Mongolia जैसे कई अन्य देशों में फैल गया। महायान मंत्रों में विश्वास करते थे। इसके मुख्य सिद्धांत सभी प्राणियों के लिए दुख को सार्वभौमिक मुक्ति की संभावना पर आधारित थे। इसलिए इस संप्रदाय को महायान माने महान वाहन कहा जाता है। महायान विश्वास रखने और स्वयं को बुद्ध के प्रति समर्पित करने के माध्यम से मोक्ष की प्राप्ति के विषय में बात करते हैं। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। ठीक है, आगे हम देखेंगे पहला मूर्तियों में, पहला मूर्तियों में बुद्ध की उपस्थिति, निर्माण प्राप्ति को पेड़ की मूर्ति दर्शाया जाता है। बुद्ध की प्रतिमाएं मथुरा तक्षशिला में बनाई जाने लगी। दूसरा परिवर्तन बोधिसत्व में आस्था को लेकर आया। बोधिसत्व जो ज्ञान प्राप्ति के बाद एकांतवास करते हुए ध्यान साधना करते थे, लेकिन वे लोगों को शिक्षा देने और मदद के लिए सांसारिक परिवेश में ही रहना ठीक समझने लगे। बौद्ध धर्म पूरे मध्य एशिया, चीन, कोरिया, जापान तक फैल गई। दक्षिण पूर्व की ओर श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया तक फैल गया। ठीक, अब हम लोग बढ़ेंगे नए टॉपिक की तरफ, तीर्थयात्री। किधर बढ़ेंगे? तीर्थयात्री। अब हम जानेंगे तीर्थयात्री क्या है भैया। तीर्थयात्री वो स्त्री पुरुष होते हैं जो प्रार्थना के लिए पवित्र स्थानों की यात्रा किया करते हैं।
विदेशी यात्री की अगर हम बात करें तो पहला हमारे सामने नाम आता है चीन के वेनशांग, जो 630 से 645 ईस्वी में भारत की यात्रा किए थे। वेनशांग बौद्ध के विश्वास और प्रथाओं की तलाश में चीन से आने वाले भारत के पहले और सबसे प्रसिद्ध आगंतुकों में से एक थे। वेनशांग को तीर्थयात्रियों के राजकुमार के रूप में जाना जाता था। इसको भारत के राजनीतिक, सामाजिक और धार्मिक परिदृश्य के बारे में बहुत अच्छे से पता है। उन्होंने कश्मीर, पंजाब, कपिलवस्तु, बोधगया, सारनाथ, कुशीनगर की यात्रा की, नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया, दक्कन, उड़ीसा, बंगाल की यात्रा करने का फैसला किया। उसके वृत्तांत दर्शाते हैं कि प्राचीन भारत कैसा रहा होगा। अगला है डिगमाकस। डिगमाकस 320 से 273। ये डिगमाकस आपने पहली बार पढ़ा होगा जो NCERT पढ़ रहा है। बिंदुसार के शासनकाल के दौरान डिमाकस भारत की यात्रा सीरिया के राजा एंटियोकस राजदूत डिमाकस को बिंदुसार के दरबार में लाया गया। मेगस्थनीज की जगह डिगमाकस, डिमाकस ने, सॉरी, डिमाकस ने ली, मतलब मेगस्थनीज की जगह डिमाकस ने ली। ग्रीक इतिहासकार मेगस्थनीज, डिमाकस और डायनोसियस ने मौर्य दरबार में राजनयिकों के रूप में कार्य किया। उन्हें आधुनिक समाज और राजनीति के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी थी। टालमी 130 ईस्वी में ये ग्रीस से आए थे, ये भूगोलवेत्ता थे। इन्होंने भारत का भूगोल लिखा था जो प्राचीन भारतीय भूगोल का वर्णन करता है। ये इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। आगे हम बढ़ेंगे अगले तीर्थयात्री की तरफ, जिनका नाम है मेगस्थनीज, ग्रीस से मेगस्थनीज। मेगस्थनीज की बात करें तो यह मेगस्थनीज 350 बीसी से 290 बीसी, माने 350 ईसा पूर्व से 290 ईसा पूर्व एक प्राचीन यूनानी इतिहासकार और राजनयिक थे। इन्होंने इंडिका नामक पुस्तक लिखी जो भारत चार खंड का क्रॉनिकल इतिहास लिखा था। यह हेलेनिस्टिक सम्राट सेल्यूकस का प्रथम द्वारा मौर्य सम्राट चंद्रगुप्त के राज्य में राजनयिक मिशन भेजा गया एक आयोनियन था। उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के महल में 302 से तीन सौ अट्ठानवे ईसा पूर्व में लगभग पाँच साल बिताए। उन्होंने इस समय ग्रीक दुनिया के लिए भारत का सबसे व्यापक विवरण प्रदान किया और उन्होंने बाद के इतिहासकारों जैसे डियोडोरस, स्ट्रेबो, प्लिनी, एरियन के लिए एक स्रोत के रूप में कार्य किया। मेगस्थनीज की पुस्तक में खामियां थी, जिसमें तथ्यात्मक त्रुटियां थी, भारतीय पौराणिक कथाओं का निर्विवाद आलिंगन और ग्रीक दार्शनिक मानदंडों के अनुसार भारतीय समाज को आदर्श बनाने की इच्छा भी शामिल थी। उन्होंने भारत में जो कुछ भी देखा, हम उन्हीं की भूगोल, शासन, धर्म और समाज सहित उनकी रिपोर्टों से ही सीखते हैं। ये मेगस्थनीज के बारे में था। अब हम आगे भक्ति की शुरुआत पढ़ेंगे जो आपके परीक्षा के लिए उपयोगी है। देवी देवताओं पूजा का चलन शुरू हुआ, जिसमें हिंदू धर्म की प्रमुख पहचान बन गई। इनमें शिव, विष्णु और दुर्गा जैसी देवी देवता शामिल है। भक्ति मार्ग की चर्चा हिंदुओं के पवित्र ग्रंथ भगवत गीता में की गई है। मध्यकालीन भारत के सांस्कृतिक इतिहास में भक्ति आंदोलनों की एक खास भूमिका है।
सामाजिक धार्मिक सुधारों ने इस काल में समाज के विभिन्न तरह के भगवान भक्ति का प्रचार प्रसार किया। नारद, अलवर, नयनार आदि शंकराचार्य कुछ प्रमुख संत थे, नारद और नयनार। आइए पढ़ते हैं अब नालंदा विश्वविद्यालय को। यह आज का आखिरी टॉपिक है, इसी के साथ कक्षा छः की इतिहास पूरी समाप्त हो जाएगी। और आप लोग टेलीग्राम पर दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh पर जुड़े रहिएगा, ताकि सभी क्लास की नोटिफिकेशन और उसकी लिंक आपको मिलती रहे। और आप नोट संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर कर आप सभी नोट संबंधित जानकारी ले सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि पूरी NCERT छः से बारह तक आप पढ़ें तो E-Learning With Durgesh का ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप पूरी NCERT सीरीज़ को छः से बारह तक की क्रमवार रूप से पढ़ सकते हैं, जो हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में उपलब्ध है। नालंदा अपने प्राचीन इतिहास के लिए विश्व प्रसिद्ध है। यहाँ विश्व के सबसे पुराने नालंदा विश्वविद्यालय के अवशेष आज ही मौजूद हैं, जहाँ सुदूर देशों के छात्र अध्ययन के लिए भारत आते थे। बुद्ध और महावीर कई बार नालंदा में ठहरे थे। माना जाता है कि महावीर ने मोक्ष की प्राप्ति पावापुरी में की थी, जो नालंदा में स्थित है। इसी के साथ कक्षा छः की संपूर्ण NCERT समाप्त होती है, जो ओल्ड और न्यू NCERT को मिलाकर नोट्स तैयार किया गया था। अब इस लेसन का प्रमुख इसके सोल्यूशन की तरफ हम बढ़ते हैं, जहां सबके परीक्षा में सवाल आने की भी संभावना है। और कक्षा छः के इतिहास कोई पूरी वीडियो को एक से अधिक बार देखिएगा, इसकी नोट्स बना भी लीजिएगा और कोशिश करिएगा इसकी पीडीएफ नोट्स भी प्राप्त करने के लिए, जो आप E-Learning With Durgesh से प्राप्त कर सकते हैं। और इस वीडियो को शेयर करिएगा, फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पे शेयर करिएगा, यूट्यूब पे देख रहे हैं यूट्यूब पर शेयर करिएगा, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। अब यहाँ पे आपको मिलान करना है। दक्षिण पंथ के जो स्वामी मुवेदार, अश्वघोष, बोधिसत्व, स्वयंसांग, बुद्धचरित, महायान बौद्ध धर्म, सातवाहन शासक, चीनी यात्री, चोल चेर, पांडे। तो चोल चेर जो पांडे हैं इनको हम लोगों ने पढ़ा था, इन्हें <clears throat> मुवेदार हो गए। दक्षिणा पंथ के स्वामी अगर हम बात करें तो सातवाहन शासक हो गए। बोधिसत्व की अगर हम बात करें तो बोधिसत्व क्या हो गए, महायान बौद्ध धर्म हो गए। अब यहाँ पे स्वयंसांग हो गए और अश्वघोष, अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र की रचना की थी और स्वयंसांग क्या थे, चीनी यात्री थे। यहाँ पे टाइपिंग एरर है। <coughs> ठीक है, यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। नीचे इसका सोल्यूशन भी दिया है। हम इसके प्रश्नोत्तर की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे देखिए इसका सोल्यूशन भी दिया है। अब यहाँ पर है कि प्रश्न दो, राजा सिल्क रूट पर अपना नियंत्रण क्यों कायम करना चाहते थे? इसका जवाब आप इस वीडियो में दीजिएगा। राजा सिल्क रूट से गुजरने वाले व्यापारियों के आसपास के लोगों द्वारा यात्रा शुल्क वसूलते, लुटेरों के आक्रमण सुरक्षा प्रदान करते थे। इससे निश्चिंत होकर व्यापारी सिल्क रूट के सामान लाने और ले जाने लगे। इससे व्यापार में मुनाफा भी बढ़ा। इन सुविधाओं के बदले व्यापारी ने इन शासकों को कर या शुल्क और तोहफे देते थे। इन आर्थिक लाभ के कारण कुछ शासक सिल्क रूट के बड़े हिस्से पर अपना नियंत्रण कायम करना चाहते थे। प्रश्न नंबर तीन है, व्यापार और व्यापारियों के रास्ते के बारे में जानने के लिए इतिहासकार किन किन साक्ष्यों का उपयोग करते हैं?
इतिहासकार व्यापार और व्यापारियों के रास्ते जानने के लिए विभिन्न साक्ष्यों का उपयोग करते हैं। वे तीर्थयात्री द्वारा लिखित किताबों का अध्ययन कर व्यापारिक रास्तों को जानने की कोशिश करते हैं। अगर कोई सामान बहुत दूर देश से लाया गया है तो इसे पता चलता है कि विश्व के दूसरे देशों के साथ भी वहाँ व्यापारिक संबंध थे, जैसे रोम यहाँ से मसालों और सोने के पहुँचाए जाते थे। साथ ही इतिहासकार उस समय के प्रचलन में मिले सिक्कों से भी व्यापार का पता लगाते हैं। ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं भक्ति की प्रमुख विशेषता क्या थी। प्रश्न नंबर चार, भक्ति की प्रमुख विशेषता थी इसमें देवी देवताओं की पूजा की जाती थी। इसमें सभी जाति, धर्म और वर्ग के लिए खुले थे। इसको अपनाने वाले लोग आडंबर को छोड़कर ईश्वर के प्रति लगन और व्यक्तिगत पूजा पर जोर देते थे। इसमें आराध्य देवी देवताओं की पूजा मानव के रूप के अलावा किसी भी रूप में की जा सकती थी। आगे हम देखते हैं, चीनी यात्री भारत क्यों आए, कारण बताइए। आप बताइए जरा कमेंट करके अगर आपने इस सेशन को पढ़ा है तो। चीनी भारत व्यापारियों के साथ कुछ चीनी यात्री भी आते थे। उसमें कुछ चीनी यात्री चीन से यहाँ बुद्ध के जीवन से जुड़ी जगहों को, प्रसिद्ध मठों को देखने के लिए आए। साधारण लोगों का भक्ति के प्रति आकर्षित होने का कौन सा कारण होता था? अब यहाँ पर जवाब दीजिएगा आप लोग, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। E-Learning With Durgesh ऐप आज ही आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके इंस्टॉल करके छः से बारह तक की सभी NCERT की नोट्स हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में पढ़ सकते हैं। भक्ति के अंतर्गत कोई व्यक्ति अपनी मन मुताबिक किसी भी देवी देवता को चुन सकता है। देखिए यहाँ पे इसका प्रश्न भी है। अब देवी देवताओं की पूजा किसी भी रूप में अपने तरीके से करने की आज़ादी थी। अब धर्म पर ब्राह्मण का वर्चस्व खत्म हो चुका था। अब आडंबर और कुरीतियों का भी कोई स्थान नहीं था। वे सभी साधारण नियम साधारण लोगों को भक्ति के प्रति आकर्षित कर रहे थे। यहाँ पर NCERT सीरीज आपका समाप्त होता है। आप लोग इस वीडियो को शेयर करिए, अपने साथी मित्रों तक पहुँचाइएगा। चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए। इसकी एक सेपरेट वीडियो अगर आप साथ में चाहते हैं मैराथन के रूप में तो छः से बारह तक की संपूर्ण NCERT की सीरीज आपको जल्दी मिल जाएगी, जहाँ पर हम ये कोशिश करेंगे कंप्लीट NCERT सेशन को बात करें, कंप्लीट NCERT सेशन को हम लोग पूरा पूरा पढ़ेंगे। आप साथ में नोट्स बना सकते हैं और इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को सपोर्ट करें, अगर आप लाइक करते हैं, लोगों तक पहुंचाते हैं, तो हम आपके लिए जल्दी कक्षा सात की भी NCERT की सीरीज आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह सभी NCERT सीरीज आपके लिए लेकर आएंगे। अगर आप साथ देंगे, सपोर्ट करेंगे, तो हम आपके लिए और बेहतर करने का प्रयास करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का। जय हिंद, जय भारत।